कुछ लोग समाज में बदलाव लाने की बात तो करते हैं, पर सिर्फ बातों तक ही सिमित रहते हैं, परन्तु कुछ ऐसे लोग भी होते हैं, जो इन सब सपनों को पूरा करने के लिए अपना सर्वस्प निछावर कर देते हैं. ऐसी ही एक शक्सियत हैं पायल गुपता जिनोंने मात्र सत्रा वर्ष की आयू में शिक्षित समाज वे समाज सुधार को अपना उद्देश्य बनाया. रोहतक में जन्मी पायल गुपता लगबग दस वर्षों से लगातार समाज सुधार, शिक्षा, स्किल डिवेल्पमेंट वे नारी सशक्ती करण के लिए निरंतर कारे करती आ रही हैं. उनका मानना है कि नारी जितनी सशक्त होगी समाज उतना ही सशक्त होगा. सोनिपत में अपना ब्यूटी पार्लर चलाने वाली पायल गुपता ने स्किल डिवेल्पमेंट पर पूरा जोर दिया है. पायल गुपता अपने पार्लर में गरी परिवारों से आने वाली लड़कियों वे महिलाओं को फ्री में ट्रेनिंग प्रदान कर रही हैं. ताकि वो अपना स्वेम का रोजगार खोल कर अपना वे अपने परिवार का पालन पोशिन कर सकें. समय समय पर पायल, स्कूलों वे कॉलीजों में कारेशालाओं का आयोजन कर लड़कियों में नया आतम विश्वास भरने का काम कर रही हैं. इस कारे में उन्हें, उनके परिवार, वैस समाज का पूरा-पूरा साथ मिल रहा है. उनके इन समाज सुधार के कारियों के लिए उन्हें विभिन समाजिक संस्थाओं द्वारा विभिन पुरुस्तकारों से समानित किया गया है. पाइल गुपता अपने इन उद्देशियों के लिए प्रियासरत रहेंगी. उन्होंने अपना पूरा जीवन इसके लिए समर्पित करने का उद्देशिय रखा है. हम पाइल गुपता के उज्वल भविश्य की कामना करते हैं तथा आशा करते हैं कि पाइल गुपता इसी प्रिकार समाज सुधार वे नारी सेशक्तिकरन के कारियों में लगी रहेंगी. प्रिकार समर्पित करते हैं कि अपना प्रिकार सम्र्पित करते हैं लगी.